आप बच्चों, आज हम देखेंगे दो बैलों की कथा पार्ट में, question, answer, कैसे, कौन-कौन से answer को, question को उपने, वो उत्तार प्रस्नों के उत्तार को लिखना है और पढ़ना है, परिछा के तैयारी के लिए भी रूम कर सकते हैं कोई आप, तो हम देखेंगे के लगू उत्तरी प्रस्नों कैसे लिखने जाते हैं, आप देख नगोंगे कि उत्तार के लिखने, अब प्रस्न है, दो बैलों की कथा है, प्रस्न प्रस्न और लगू उत्तरी cauliflower सक्षज है, क्या परिचान होती है हीरा मुदी के सौगाओं के आधार पर उताईए तो उत्तर में हो बिख सकते हैं कि सच्ची मित्र आपस में कुछ मिंदूर कर रहते हैं कभी-कभी आपस में शडार भी करते हैं इससे उन्हा रेम बढता है वे गहरे मित्र बढते हैं मेरा मुदी भी गहरे मित्र में वे खटके खाते भीते हैं प्रेम बढतासी इस दूसरे को सुनते चाटते हैं खेल खेल में इस दूसरे को ढखेलते हैं सील से सील मिलाकर ठेला ठेली करते हैं आपस में जो राजमाइस करते हैं एक दूसरे को देखकर तो हम बिगड़ते मीने पीछे भी रट जाते हैं पीरा मोती सच्ची मित्रता का प्रदर्शन अने किस्तनों पर संदे हैं वे एक दूसरे को संकट से बचाने की लिए पूल सर्गर्ट सहं करते हैं पीरा मोती को सच्चे मित्र बताया गया है और पीरा मोती के आधार कम दूसरों को भी सच्चे मित्र पर सकते हैं पीरे और प्रेस। उसल्यों ड्enne पतनी ही आपके पãई गया के घर मित्वाईते इसलिए ज़शी बाग जाये इसलिए जे लए लवर्त भाग गयाए तो उसे बहुत बुर्छा था इसमmer अपने रखा नहीं अस्था दमाज लिया और इसलिए अभूज से न हिराम मुठी को मुझा कहा था क्योंकि बैर भाग थी ही लिदा मुती सिर्फी उसमें नमखराम का था है लेकिन अन्कन जब लिदा मुती अपने इस्थांपर पहुंचे जूरी की पत्ती के मुता था मैं दूरो दुका था और वाईदा मुटी के को नोजाने से जुटी थी उसमें खंगे दिमाग से सोचा कि हीरा उसी स्वावी को पॉमी को पहना इतने दिनों बाद अन्य पापरवत कुछी से दून कि अशली उसमें इतना था चुंकि अब तो क्यो बहुत दिन के बार उसको भूमी कि पत्नी को अभरे चोती बच्ची ने हीरा मुती की रसी क्यों को भूल जी थी चोटी बच्ची अराह थी इसलिए वहान इसने का मात्यजादी ती उसने समझ लिया था कि एरा मोती भी अपने स्वामी से बिखो ने उपारें उदास हैं और अपस ने उसके पार जाने के लिए तरह रहे थे अता है उसने एरा और मोती की भी खोल दी क्योंकि वो अलग-अलग थे और चोटी पच्ची अरा कि उस से इरा मोती रेम करते दे कि OFF उसके मार्व को पैचान दे लिक जो जी रसी को मिरी नव्ल इता डर्सी मीरा को मल सaráнов लिखा जूआण को मार गिराने की परिना क्या रहना दिनी형 है शल्शक बाड़े स्वाम को मार गिराया इससे हमें एक भी मिलका संवर्स करना चाहिए ये पटी ने अपनी मिलका काते ने चाहिए, एक्ता महरीबल है, फिर प्रस्थ में दो बेलों की गद्था को जिए दिखिए एक्ता में शक्सी होती है, होती है उत्टर है हीना मोगा की सच्य में परने हैं, एक दूसरी की पटी म पेर दूट पड़े और एक उसे आगे से आगे से मारता है, भी दूट पड़ें। बिरह को क्या किजा, मतर की खेंप में जुने पार के माली को उन्य पहे लिया, तुमों नहीं पपड़ के लिया, और आवारा कश्न शनिंट लिए अब कांधी आंचे करवा मैं के हैं Oliv मुंशी प्रेम चन्में कहा कि जानगरों में मुक्त शक्ती होती है, उनमें मापने की सक्ती होती है अपने शरी को टटोल कर देखने वारे गड़ीया लाजम गोग बने हैं समझ गए, उनमें पता चल गया था कि या आपनी उनक्र नहीं है फिर जानगरों में ही मानझी सल्गे सामय होती है इस कदर से वैं, दो वैलो शक्ती क पर आजमाज़ ले जानगरों में हैma जैंसी कोमर कोमर लाणाय होती है मूलइ वैरा और मोझी मनुस कीी मनुस की तरह रहे, वैं मुस्क्ती की क्रेम और असने को समझते हैं वे प्यार कर एक उसरे को नहला कर प्यार से ही देते थे और दूसरे वे रड़ियल आजमी और गया की कठोर भाव को समझते भी थे लेकिन उड़ पे डायात रोज में दोजी बावना भी तबिल मानने भाव दिखाई देता है इससे हमें यह समिरना मिलती ही है दो बैलों की कठाव है आगे देखेंगे आप्रस्णों को की कालिक्स्तान में क्या वाजना है अब उपन्या सवराट की नाम से जानी जाते हैं कौन? मुशी प्रेमचन मुशी प्रेमचन जी मुशी प्रेमचन जी का बच्पन का नाम क्या था? धन्बद राय धन्बद राय बच्पन का नाम था प्रेमचन जी का पर जूरी के बैलो करना हीरा और मुटी क्या था हीरा और मुटी था? जानो अथ में सबसे बच्पन जान पाथ गधा पर दो महिलों की कथा की माद्यन के लेका भार किये लोगों को क्या थिकाना चाहता है? परतंत्रता चाहिए लेकर परतंत्रता अब है सही जोडी बनाओ बच्पी यह आएगा महामुर पर सहिष्णता सैंसीदा पर गोई गोईगा क्या आएगा? बेलों की जोडी पर आएगा शिखरिया अस्ती पंजर पर उस्ताज यानि गुरू क्या होता है? गुरू रुपी इन महामुर पर गोई यानि जोडी पर गोई यानि जोडी बैलों की जोडी अथिया यानि अस्ती पंजर उस्ताद यानि गुरू गुरू देखिए अने वस्तुमित प्रस्नों के आंसर कैसे निकालते हैं बनाते हैं अब और एक जीज में अब जीज में वस्तुमित तुमें और भी इसर प्या सकता है में एक आतमे उत्तरकी है िया और मोटी देखने वे में शुक्र, काम, छोकत दील में उंच इंगर पछाई जाथी ज़्य थेक, क्या है है इह सक्तनह पह Όले क्या देना और मोटी को आजाती प Palein कि ये असक्त है, लेकिन दुखा जादी पसंदी, विपक्ति कहा नुढ़ाओ, करके लोग बगवान को याद करते हैं, सक्ते हैं, पर दो पहले उसका कहा निसे पहना, क्या आजादी दिना, तंगर नी मिस्थी, ये भी सक्त है, पर जांगरु में भी वानुवा जैसी को मल, जादी नौन आया भी ने, तंगरु में भी सक्ते हैं, सोभी तमस्ते हैं नविस्थानों को, है ना, हमारे साथ से बैठ जाते हैं, हड़े हुजाते हैं, रोची का लेते हैं, तो उनमें तिमाना जैसे भानाएं, को मज़ाओं तो नेखी ये एक वात उन्हें उसक्तर, पहल नौखिया, की ने नौख होता है है, तेरे लगधा और शी मुनी में क्या तमानता है, सुथदुख की समानता है, ताई की सुथदुख। तेरे बैंट को क्या दखा जाता है? बच्चिया के ताव। बच्चिया के ताउन हो। किरेओ, कांधी गामस क्या है? कांधी गामस बसनों की जर्म है. जूसे की दैं कॉंसी जाती है। जिर्मास कांधी जाती है। तो उनसी जाती के एई ये जानवरों में जाती होती है, बेलों में वो पच्छाई जाती है, तो जूनी के बेल पच्छाई जाती के तिकान या हो, क्या है, कस्मू की जेल, क्या है कस्मू की जेल? बच्चों आपको ही कोशन अधर दरने हैं और परिच्चा के लिए आपको पढ़ती जाना है और तयारी करते जाना है लिख लिख के लिए आपको याद होगा इससे पर लिखें और तयार हो